यूपी में अब आलू को लेकर भी सियासत गर्मा गई है और आलू को लेकर अब विपक्ष ने निशाना साधा है कि लगातार लागत बढ़ रही है और इसके साथ ही जो किसान है उनको जो मूल्य है वो भी नहीं मिल रहा है और भाजपा सरकार अब एमएसपी भी लागू नहीं कर रही, जिससे जो आलू किसान है वो परेशान है। कोल्ड स्टोरेज का टोकन भी नहीं मिल पाता। इस तरह तरह की बातें अखिलेश यादव और शिवपाल यादव भी कर रहे हैं। उन्होंने बाकायदे ट्वीट भी किया। ये बताइए, क्या लगता है अखिलेश यादव और शिवपाल जो कह रहे हैं कि जो आ, किसान के जो बीज हैं पच्चीस पच्चीस सौ रुपये वो प्रति क्विंटल खरीद कर बोते हैं और उसके बाद छः सौ पच्चीस रुपये मजाक किया जा रहा है किसान के साथ, क्या कहना
हाँ हम लोगों के साथ हम लागत नहीं निकल पाती है। हम लोग अगर बो रहे हैं तो हम लोगों का ज़्यादा नुकसान हो रहा है इसमें। और क्या बोलता है, हम लोगों का लागत भी नहीं निकल पा रहा है पूरे खेती, इसीलिए हम लोग घाटे में जाते हैं हमेशा, हर साल बोते हैं, घाटे में जाते हैं। इसका हम लोगों को ध्यान दे सरकार।
है? ये बताइए क्या नाम है और किस गांव के आप?
हम खरैला गांव के चंद्रशेखर सिंह हमारा नाम है और हम खेत बोए थे दो मंडा, लेकिन हमारा कम से कम तीन ही चार कुंटल आलू निकला है, जो कि जितना बोए थे उतना ही निकला है, इसलिए हम घाटे में जा रहे हैं।
अच्छा, कहते हैं कि कोल्ड जो अधिक मतलब बोने वाले हैं तो कोल्ड स्टोरेज पर रात बितानी पड़ती है, टोकन भी नहीं मिल पाता कई कई दिन तक।
हाँ वो तो है दिक्कत, ये दिक्कत तो है।
तो देखिए जो ट्वीट किया है अखिलेश यादव और शिवपाल जो कह रहे हैं उस पर और भी बात कर लेते हैं। चाचा जी क्या नाम है ये बताइए और किस गांव के हैं?
हरिशंकर सिंह नाम है, सहजनवा के हम रहने वाले हैं।
ये बताइए कितना आपने आलू बोया था खेत में इस बार और क्या लागत लगी थी?
आलू करीब एक बीघा करीब में बोए थे। हाँ, लागत जो लगता है उससे मतलब फ़ायदा तो हुआ है, ऐसी बात नहीं है, उसमें नुकसान नहीं होता है, लेकिन इस समय जो बिक्री का है वो नुकसान हो रहा है। सवा छः सौ बेच करके हम वो कर रहे हैं।
अच्छा सर, अच्छा सरकार छः सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल का दाम दे रही है और अखिलेश यादव और शिवपाल यादव ने ट्वीट किया है कि आ, सरकार जो मूल्य दे रही है वो मजाक कर रही, चूँकि पच्चीस सौ रुपये तो बीज का ही लग जाता है प्रति क्विंटल।
हाँ हाँ, बीज का लग जाता है। अब मजाक कर रहे हैं या कैसे भी कर रहे हैं, जो अब दे रहे हैं उसको हम लोग बराबर कर रहे हैं किसी तरह से। हाँ, हम तो कोल्ड स्टोर में रख दिए हैं सारा आलू, अब जब दाम बढ़ेगा तो बेचेंगे।
अच्छा, अखिलेश कह रहे थे कि और शिवपाल की टोकन नहीं मिल पाता, रात रात भर इंतजार करना पड़ता है किसानों को।
नहीं, यहाँ इस कोल्ड स्टोर में तो कोई रुकता ही नहीं है। शाम को पाँच छः बजे सात बजे तक एक खाली हो जाता है कोल्ड स्टोर। हाँ, एकदम खाली हो जाता है।
ये ये कौन सा कोल्ड स्टोरेज है, कहाँ का?
ये विजय बहादुर कोल्ड स्टोर है गीडा में। हाँ, सेक्टर तेरह है।
चलिए चाचा जी भी आए यहाँ पर। ये ट्रैक्टर आप ही का है जो लेके आप आलू आए?
जी सर।
तो किस गांव से हो, क्या नाम है आपका?
कासिमपुर जिगनी से चले हैं हम, हरि प्रसाद सिंह नाम है।
तो कितना आलू लेकर आप आए हैं?
ये पूरे गांव सभा का आलू है।
अच्छा, गांव ये बताइए कि जो मूल्य सरकार दे रही है वो मूल्य आपको लग रहा है सही है?
हम्म।
अब चूंकि अखिलेश अखिलेश यादव और शिवपाल जी निशाना साध रहे हैं।
ना ना सही है। गेहूँ से तो फायदा हो जाए, छः रुपये बिक जाता वो। आलू और गेहूँ में अंतर है, लेकिन पूंजिया तो लगबे करेले, लेकिन उतना मतलब नहीं हो पाई।
पूजिया वो सती कितना बाईस पच्चीस रुपया खरीद के बोले रहना साहब। यहाँ ना खरीदे हम तो धरिल भाव हाँ सालिए।
तो आपने कितना कितना आलू बोया था?
हमारा दिया ले ले और कुल एक बीघा ले रहा अधिये तन देले करवे भर के ऐसे मिला जुला के हमार कोटा बराबर बा नरम ना बा ठीक बा हमार।
तो कितना कितना आपने दाम लगाया था?
अब दाम का लगा जब अपन धैले हैं खाए खाते यदि अपने घरे ले गए हम अपन दो चार बोरा ले धर देते हैं फिर बोई भी है।
तो अभी मतलब बेचने के लिए आपके पास कितना आलू हो पाया है?
हम बेची लाए आलू यहीं दो चार बोरा रही तो हम धर दे और कुछ खाई हैं कुछ नाते हिते में चल जाए।
अच्छा। तो ये गांव का जो आप अलग अलग लोगों का भी आलू लेकर आए हैं तो ये ए, उनको उसका दाम मिल जाता है? सही।
हाँ दाम तो मिल ही जाए अब ऐसे लोग धर दिल हैं कुछ भाड़ा किराया हमें दे दी है निकासी दे दी है ओकर फिर पहुंचा देव कार्तिक में। वो लोग अपन बोली हैं उन्हों लोगन का महंगा रही तो महंगा में बोई हैं ना सर।
तो शिवपाल यादव कह रहे हैं कि आ, कम से कम पंद्रह सौ रुपये मिलना चाहिए, तो उनकी बात सही है प्रति क्विंटल?
ना जब अब वही सीजन है पंद्रह सौ यही शायद तो पचास रुपया बिकी हो शायद ये कौन नहीं है सीजन है ना गेहुआ बाईस से अट्ठाईस तीस ले गए रहा तो कहाँ अब ना ले लेते हैं बीस बाईस ले।
चलिए एक और एक और किसान हमारे साथ हैं, ये बताइए क्या नाम है आपका?
हमारा दुर्गेश सिंह नाम है।
दुर्गेश जी, कहाँ के रहने वाले हो, कितना इस बार आपने आलू बोया था?
हम खरेला के रहने वाले हैं। हम एक बीघा आलू बोए हैं।
एक बीघा। तो कितना बोरा हो जाएगा, कितना क्विंटल?
कितना मान लीजिए आलू होगा पच्चीस से तीस कुंटल होता है एक बीघे में। लागत लगती है। आलू अगर चाचा जी कह रहे इतने में निकल जाएगा, अगर कम से कम एक हज़ार बारह सौ इस समय रेट अगर मिलता तो किसान का पूरा लागत निकल जाता है। जैसे रखने में भी खर्चा आता है, कम से कम ढाई तीन सौ रुपया कुंटल खर्चा आता है भाड़ा किराया लेकर के बोरे का दाम लेके, तो उससे क्या फ़ायदा क्या है? कुछ नहीं है। और आज कहते हैं कि बहुत लाभ है, किसान को कोई लाभ नहीं। डीएपी भी महंगी मिलती है, यूरिया भी महंगी मिलती है, नैनो डीएपी यूरिया ला रहे हैं, उससे क्या लाभ है? कोई खेत में लगा
अच्छा, अभी अभी अखिलेश ने कहा है कि एमएसपी भी नई सरकार लागू कर रही है भाजपा की, तो ये रा, राजनीति भी हो रही है। अब कहा जा रहा है कि आलू पर आलू पर जो सियासत अब शुरू हुई है तो कहा जा रहा है कि सरकार भी बदल जाएगी आलू पर।
सब लोग सब लोग नहीं, सरकार तो पब्लिक के मूड के पर है, एक पब्लिक थोड़ी ना सरकार बदल देगी। सरकार को तो बहुत लोग हैं, जब सब लोग सरकार के खिलाफ होंगे तभी ना सरकार बदलेगी। एक आदमी या एक जिला एक गांव थोड़ी ना सरकार को बदल सकता है, पूरा प्रदेश।
मतलब अखिलेश और शिवपाल जो कह रहे हैं कि जो मूल्य आलू का है, तो आप आपने जो लागत लगाई थी, कितनी लागत आपकी लगी?
आलू भर से नहीं हो पाएगा। जैसे देखिए किसान जब सरकार के समझ में आएगी कि कौन सा सरकार अच्छा है तब ना उस पर काम करेगा आदमी। आदमी तो अभी तो लालच में है कि सरकार ये अच्छा है तो उसी को वोट देगा जिसको जो अच्छा लगेगा, जिसका बहुमत होगा उसकी सरकार बनेगी।
अभी जो आप बता रहे हैं कि आपको कितना लागत आपकी लग गई थी,
कम से कम मान के चलिए बारह से पंद्रह हज़ार रुपया लगता है। तो अब मान लीजिए तो क्या
आप फायदे में हैं जो आपको मूल्य सरकार दे रही छः सौ पच्चीस?
फायदे नहीं है, फायदे में नहीं है, ले दे के बराबर है। तो मेहनत करने से क्या फ़ायदा? अगर कहीं आदमी नौकरी करता है तो पाँच सौ रुपया दिहाड़ी पा रहा है लेबर, तो उससे क्या फ़ायदा है?
अच्छा, ये कोल्ड स्टोरेज में आप रख रहे हैं तो कितना आपको खर्चा देना पड़ेगा?
कम से कम मान के चलिए एक, एक कुंटल पे तीन सौ रुपये खर्चा आएगा, भाड़ा बोरा लेकर के तीन सौ रुपये खर्चा आएगा।
तो कितने दिन यहाँ पर रखेंगे?
यहाँ रहेगा कम से कम छः महीना, सात महीना, आठ महीना रहता है, तो फिर आलू निकलेगा। अगस्त के बाद निकलता है, सितंबर अक्टूबर तक, नवंबर दिसंबर में बोया ही जाता है। हम्म।
कुल मिलाकर नफ़ा नुकसान आपका बराबर है।
हाँ हाँ, बस वही है, मतलब खा लें और बस, और कुछ उससे मतलब नहीं है, कोई बेनिफिट नहीं।
अच्छा, आप बताइए क्या लग रहा है आपका नफ़ा नुकसान कितना बराबर है या फ़ायदा है?
हर साल हम लोग घाटे में जाते हैं, हर साल। हाँ, हम लोग एक तो चाहे ये वैसे घाटे जाते हैं, वो छुट्टा पशुओं का हम लोगों का सबसे ज़्यादा आतंक है। यहाँ ले करके नीलगाय हुआ, सुअरा हुए और क्या बोलता है बछवा हुए, यहाँ इतना ज़्यादा नुकसान कर रहे हैं, हम बोने के असमर्थ हैं। कोई भी
मतलब आलू की ही बात नहीं है, और भी फसलों का नुकसान हो रहा
और भी फसलों के भी नुकसान कर रहे हैं, गेहूँ, चा धान, ये सब भी एकदम परेशान है हम लोग।
है।
हाँ
अच्छा, बाढ़ से भी समस्या होती है फिर?
हाँ, बाढ़ तो आता है, आमी का बाढ़ चढ़ता है हमारे गांव पर।
हाँ, बाढ़ भी इधर आती है और यहाँ
तो कि कहने का मतलब ये है, ये छुट्टा जो जानवर है इससे तो बहुत नुकसान है। नीलगाय हुए, सुअरा हुए, बछवा हुए, इससे बहुत नुकसान है।
तो आलू को तो नहीं नुकसान पहुँचता?
नहीं, आलू आलू की तो नुकसान करना, सुअरा पूरा पूरा खा डाल रहे हैं, पूरा खा डाल रहे हैं सुअरा हम लोगों का, एकदम बो देते हैं, छितरा देते हैं एकदम, कोई भी चीज नहीं है।
नहीं, आलू आलू को तो सुअर सुअरा तोड़ देते हैं पूरा आलू।
चलिए चाचा, कई गांव का, अपने गांव के कई लोगों का आप आलू ये लेकर आए, ट्रैक्टर पर दिख रहा है, तो ये बताइए कि आपके गांव में अ, क्या लग रहा है, फ़ायदा पा पा रहे हैं किसान आलू से?
छोटवर किसान हैं वो सब अपने बराबर पर चलल, फ़ायदा नुकसान नहीं देखे, कार्य भर के बोई हैं, खा ली हैं, एक बार ये दे दिए फिर बोली हैं, तो मैं फ़ायदा नुकसान उन्हन के का मालूम है बेचारन के, लेकिन फ़ायदा कहाँ होत बा आलू में? छः ना, हमरे यहाँ नहीं फ़ायदा हो।
आलू में मतलब फ़ायदा नहीं कुल मिला।
तलहा गाँव है, बड़ा निमन परबो नहीं कराला, करवे भर के परी रोरी रोरा एती एता, हमरे यहाँ नहीं फ़ायदा है।
तो क्या लग रहा है आलू पर सरकार बदल जाएगी जैसा अखिलेश यादव शिवपाल कह रहे हैं?
सरकार कहाँ बदलत बा आलू पे, बदले वाली बा, नीचे से आसमान ले सरकार भी बदले खाती बा।
तो देखिए गोरखपुर के सहजनवा के कई गांव के किसान हैं, खरेला और तमाम ऐसे गांव हैं जो यहाँ कोल्ड स्टोरेज पर किसान आए हैं। और देखिए यहाँ ये अलग-अलग नाम भी इस पर आपको दिखाई देंगे। जो गांव के किसान हैं अब वो कोल्ड स्टोरेज में यहाँ पर रखने के लिए आए हुए हैं, अलग-अलग नाम से बोरे हैं। और ये अब अगस्त तक के लिए, सितंबर, अगस्त सितंबर तक के लिए ये कोल्ड स्टोरेज में रख दिए जाएंगे ये बोरे। और आप देख सकते हैं सब पे बाकायदे नाम लिखा हुआ है। लेकिन जो सियासत आलू को लेकर हो रही है, उस सियासत पर जो किसान हैं उनका जो कहना है वो साफ है कि जो उनको चाहे वो ला, जो भी लागत लगती हो, भले ही उनका फ़ायदा नहीं हो पा रहा है लेकिन उनका नुकसान भी नहीं है। लेकिन जो आलू पर सियासत हो रही है उस पर किसानों का यही कहना है कि भले ही कुछ हो जाए, आलू पर सरकार बदलने वाली नहीं है। नीरज श्रीवास्तव, ABP Ganga, gorakhpur.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।